तोही रोकन वाला कौन मगन से जाओ चलिए। इसके और आगे पद है, शब्द है, एक पंक्ती पर हम विचार करें। सद्गुरू कहते हैं कि तोही रोकन वाला कौन मगन से जाओ चलिए। हे मनुष्य, हे प्राणी, तुझे रोकने वाला कौन है, तो जहाँ जाना चाह रहा है, बड़े मगन से और प्रसनता पुर्वक जाओ, तुझे कोई रोकने वाला नहीं है। सद्गुरू कबीर कहां जाने की बात कह रहा है। हर प्राणी, हर मनुष्य की ये दिली इच्छा होती है, कि मैं जीवन में शुक और शान्ती को प्राप्त करूँ। और जब से मनुष्य एक छोटा बच्छा होता है, अबोद अवस्थम होता है, जब उसको कुछ समझ होने लगती है, कुछ समझदारी आने लगती है, तो उसकी भी यही इच्छा होती है, कि मैं सुक히 हो जाओ। दुख से मुक्त हो जाओ शांती को पा जाओ मोक्षा को पा जाओ स्वर्गी जीवन मैं यापन करूँ प्रसुनता पुर्वक मेरा जीवन बीदे इस सबकी इच्छा होती है लेकिन मात्रा इच्छा करने से वो प्राप्त नहीं होता है उसके लिए था हमको कर्म करना पड़ेगा पुरुशार्थ करना पड़ेगा मेहनत करना पड़ेगा भोती कुप लप्ती के लिए मेहनत खूप करते हैं देखिए जे इतना मात्रा पूर्णा काम को भी आदमी छोड़ देता है कि कुछ उसको धन कमाना है महत्वपूर्णा काम क्या है मन को साधने का काम और मन को साधने का काम उसके उपाय कहां बताया जाते है सत्संग में कहीं भी ज्ञान की बाते होती हो वहां इसकी उपाय बताया जाता है लेकिन यह जो महत्वपूर्णा है उसको भी आदमी छोड़ देता है किसे लिए छोड़ देता है धन के लिए जब से समझदारी आती है तो जीवन परियन तो धन ही कमाता है भौतिक उपलब्दी को ही प्राप्त करता है लेकिन मात्र भौतिक उपलब्दी को प्राप्त करने से जीवन में शुक और शान्ती नहीं मिलती अगर भौति कुपलब्दी को प्राप्त करने पर शुक शान्ती मिलती तो आज हल आप देख लिजिए आपके सामने करोड़ पती लोग ऐसे घुनते रहते हैं बिना नीनी की गोली लिए उसकी नीद नहीं आती है एक समान्य व्यक्ति है किसान है मेनत करता है दिंभर मेनत करता है खुन पशिना बहाता है और आकर के कुछ रुपी सुखी खाकर कि वो जब सोता है तो रात कैसे बिती उसको पता है नहीं चलता है लेकिन एक करोड़ पती है जब वो सोने जाता है तो करवटे बदलता रहता है और करवटे बदलता रहता है और सोने के लिए उसकी जो बिस्तर है सधारन नहीं रहता है मखमली गद्दे की उपर वो सोता है फिर भी वो करवटे बदलता रहता है क्यों, जब तक वो नीन की गोली ना ले, तब तक उसको नीन पूरी नहीं होती है, इसका कारण है यह उसने भौतिक उपलब्दी तो प्राप्त कल दी, लेकिन मन की जो उपलब्दी है, मन के लिए जो काम करना चाहिए, शांती के लिए जो काम करना चाहिए, उसकी धर्म की छेत्रम यही भी डमना है कि लोगों की यही है कि हम कहीं आस्रम में जाकर कहीं मंदिर में जाकर कहीं भी जाकर कि वहां से हम जुड़ जाएंगे दिख्षित हो जाएंगे तो हमारा कल्यान हो जाएगा दिख्षित होना अलग है और कल्यान हो दिक्षित होना तो उससे जूड़ना हुआ लेकिन वहां के जो नीती नियम है जैसे ज्यान की बाते पताते हैं जैसे संयम की बाते जो पताई जाती है उसके अनुसार हम चलेंगे तभी वो उपलब्धी प्राप्त होगी वहना ऐसी नहीं मिलेगे किवल जूड़ गए आस्रम से जूड़ गए मंदिय से जूड़ गए कहीं भी किसी धरम संपरदाय से जूड़ गए तो हमारा कल्यान हो गया ऐसी बात नहीं है लेकिन यहीं भी जबना है कि कहीं भी हम दिक्षित हो गए या धर्म से जुड़ गए तो इमाल लिए कि हमारा कल्यान हो गया और ऐसे बताया भी जाता है धर्म मंचो पर कि आप हमारे गुरु से जुड़ जाए अमुक मंत्र ले लिजिए अमुक नदी पर चले जाए और एसनान करिए पंडितों पुजारियों को इतना दान धरम कल दिजिए तो आपका कल्यान है अमुक देवी देवता को इतना चड़ावा दे दिजिए फिर आपकी कल्यान हो जाएगा ये केवल भुलावे के लिए उसके लिए मन के शान्ति के लिए स्वयम पुर्शात करना पड़ेगा भौती कुपलवती हमारे पास है तो तन को अराम देने के लिए था हम दूसरे का सहयोग ले सकते हैं लेकिन मन को अराम देने के लिए हम दूसरे का सहयोग नहीं ले सकते हैं उसके लिए हमको स्वयम करना पड़ेगा काम प्रोद लोग जो मनोविकार है उसको दोने के लिए उसको टालने के लिए जो संद्गुरु जन जो रास्ता पताते हैं उसके उसके उसको पुशात कन पड़ेगा ऐसे ही छुमंतर से गायब होने वाला नहीं है इसलिए सद्गुरु यही बता रहा हैं कि तो ही रोकन वाला कौन मगन से जाओ चली एए मुनसर तुम शान्ती के रास्ते पड़ जाना चाह रहे हो सुख पाना चाह रहे हो तुझे रोकने वाला कौन है जाओ मगन से जाओ एक बात है कोई आदमी गलत काम करने अगर जा रहा है तो कोई टोग दे भीया कहा जा रहे हो तो वो सही बात भी बताएगा मैं चोरी करने जा रहा हूं तो मैं गलत खान पान करने जा रहा हूं मैं शराब पीने जा रहा हूं वो बताएगा नहीं लेकिन एक सज्जन आदमी एक भगत आदमी हैं कहीं भजन चल रही हो सफसंग चल रही हो और उसको अगर पूछा जाए तो बड़े उतसा से कहे कि मैं सफसंग में जा रहा हूं भजन हो रहा है वहां मैं सुनने जा रहा हूं इतना अंतर है बुरे कर्म करने में और सदमार्ग में जाने में इतना अंतर ह गुरे कर्मा वाला है, अपनी बुरे कर्मा को जो करने जा रहा है उसको दूसरे को इस पश्टर से बताये नहीं, जुड बोल देगा। जाएगा अलग काम का निकले, और जुड बोल देंक मैं अमुक जगा जा रहा हुआ हूँ। लेकिन एक सदमार गी आदमी है, सज्जन आदमी है, भक्ता आदमी है, वो उसको सहीं बताए कि उसको कोई गर्डर ही नहीं है, इसलिए सद्गरू यही कह रहा है कि तो ही रोकन वाला कौन मगन से जाओ, अई मनुश्य तुझे रोकने वाला कौन, तुझे बड़े एक प्राक समझदारी मिली है, जीवन को सुख शांती, जीवन में अगर सुख शांती पानी हो, तो हम को संद गुरू जन तीन बातों पर ध्यान देनी की बात कहते हैं, हमारा जोयोहार कैसे सुख में हो, शांती जीवन में कैसे आए, इसके लिए तीन बातों के लिए तीन बाते बतात दूसरा है सकरात्म चिंतन और तिसरा है समझदारी पुरुवक जीना अगर इन तीन बातों पर हम ध्यान देंगे तो सच्मुच में हम इसी जीवन में सुक और शांति को पास सकते हैं अपेक्छा रही जीवन हर कोई एक दूसरे पर अपेक्छा रखते हैं और जहां अपेक्छा होती है वहीं से दुख सुरू होता है अपिक्षा रखनी चाहिए बीना अपिक्षा के हमारा जियोने वहाँ नहीं चल सकता लेकिन समझधारी फुरुबा समझ फुरुबा का अपिक्षा रखनी चाहिए जैसे एक सज्जन है उन्होगरी करता है दिम्भर वो अपने दफ्तार पर काम करता है और शाम को लोड़ करके अपने घर आता है और ये आप एक्छा रखता है कि जैसे ही मैं घर में प्रवेश करूँगा तो घर की जो सदस्चेगान है मेरी पत्नी है या माता पीता है या बाल बच्चे हैं वे मेरा स्वागत प्रसंदता पुरवा करें खासका अपनी पत्नी के लिए एक अपिक्चा रखता है कि मैं दिम भर के लिए मैं थका हारा आ रहा हूं तो मेरी पत्नी मेरे स्वागत के लिए वो खड़ी रहे है ये अपिक्चा किया है गया दपतर से शाम कुछ शमय लोट करके घर गया और जो अब इच्छा किया हुआ है उसकी विप्रित हुआ उसकी पतनी स्वागत के लिए दरवाजे के पास आई नहीं अब उसके मन में एक सोच चिंतन हुआ देखिए मैं दिम भर काम किया और इनी परिवार के लिए पतनी बच्चे के लिए दिम भर कटता हूँ जब साम को लौटता हूँ तो फिर मेरे ऐसा ऐसा वेवार हो रहा है वो ऐसा ही सोच करके वो दुखी बना रहता है तो उसको दुख देने वाला कौन हुआ है उस समय उसको ये सोचना चाहिए पतनी घर में रहती है तो खाली नहीं बैठी रहती है उसको भी दसो काम रहता है वो भी कुछी कारान वस ब्यस्तर रही होगी इस कारान सो नहीं आ पाई एक गिलास पानी नहीं दे पाई उस समय को ये सोचने की जवरा समझने के यही समझने ही पाता है जो अपेच्छा किये रहते हैं उसके विप्रित हुआ तो वो आदमी दुखी हो गया तो उसको दुखी देने वाला कोई बाहरी शक्ती नहीं है उसकी अपनी स्वोच है उसने अपने अप्छा कर रखा कि ऐसा जाओंगा ऐसे करूंगा ऐसा मिलेगा ऐसा मिलेगा इसी प्रकार से सब के लिए भाई भाई के लिए पती पतनी के लिए पतनी पती के लिए माता पिता अपने पुत्र के लिए ये सब अपेच्छा किये रहते हैं और अपेच्छा के जब विप्रित होता है तब जीवन जीओ, किसी से कोई अपेक्षा नहीं, कोई कुछ काम कर दे, तो उसके लिए धन्यवाद देजे, अगर ना करें उसके लिए धन्यवाद का एक भाव होना चाहिए, तभी हम अपने आप पर सहयमित रह सकते हैं और शुक्षान्ति को प्राप्त कर सकते हैं, तो अपेक् सकरात्मक चिंतर सही सोच रखेंगे, सकरात्मक सोच रखेंगे, तो हमें कोई दुखी नहीं बना सकता, हमारे पास जो वस्तु है, जो उपलब्धी है, हम उसी पर संतुष्ट रहना सीखें, लेकिन होता है तिक इसकी वीपरीत है, बड़े-बड़े समझदार व्यक्ति पे ये गुन देखा जाता है, कि अगर उसके पास कम धन है, संपत्ति है, या उसके परोस वाले पस जादा है, तो उसके मन में अमर्स होता है, कि इसके पास जादा कैसे हो गया है, उसके पास जो संपत्ति है, उस पर वो संतोस नहीं धारन करता है, चलो ठीक है, जितना मिला, अ आगे देखने चाहते हैं, आदमी ये चिंतन करें कि मैं जिस पद पर हूँ, जिस योगेता पर हूँ, जिस इस्तिती पर हूँ, मेरे से भी दैनी इस्तिती वाले हैं, मेरे से भी अभाव गरस्त जीवन जीने वाले हैं, अगर उसको नीचे की ओर देखें, अपने से कम इस्तर धारन करेगा लेकिन ऐसा होता नहीं है बहुत कम बिले में समझदार वक्ति होगा विविक्वान होगा वही संतोष धारन करेगा तो सकरात्मक चिंतन अगर सकरात्मक चिंतन हम अपनाते हैं तो हम दुखी नहीं हो सकते जो मिला जो प्राप्ता है उसी पर ही हम संतोष धारन कर हैं तिसरी बात है समझदारी विवक जीवन समझदार बने विविकवान बने ये बड़ा मरत पूना है अगर सब उपलप जी है हमारे पास लेकिन समझदारी नहीं है तो हम दुखी बने रहे रहें और हमारे वैवहार से दुसरे लोग भी प्रभावित होंगे दुखी बने रहेंगे इसलिए समझदार समझदारी जीवन में आने की ज़ुरत है समझदार बनना बहुत आवश्यक है एक मुदारन है की एक नौदम पत्ती है एक ससंगी के पास जब उनकी शादी होती थी तो लोग उनसे आश्रवाद लेने के लिए जाते थे तो वो प्राया एक बात एक मुदारन बताते थे वो उदारन है की एक नौदम पत्ती शादी की सादी हुई नहीं नहीं और सादी संपन्न होने के बाद सब महिमान सब चले गए तो घर के सदस्थ ही रह गए तो पत्ती और पत्नी में ये विचार आया की देखिए सादी तो हो जाती है कुछ दिनों बाद कुछ महिनों के बाद अच्छा सबका प्रभाव रहता है प्रसना पुर्वग जीवन जीते हैं लेकिन प्राहर देखा जाता है कि कुछ दीनों के बाद, कुछ माहा के बाद, कुछ वर्स के बाद, एक दूसरे के प्रति उतना लगाव नहीं रह पाता है, प्रेम भाव नहीं बना रहता है, तो हमारा जीवन कैसे सुखमे बने, आगे का जीवन कैसे सुखमे बने, इसके लि इन्वार वर्षी एक साल के बाद जब बिदेगी तो उस दिन हम अपनी डायरी को एक दुसरे पर अदला बदली करेंगे उस डायरी में अपने मन में अपने विचार जो आएगा चाहे एक दुसरे पती जो चाहे गुण हो चाहे दोस हो वो हम लिखेंगे और जो दोस रहेगा उसको हम उसको दूर करने का अब प्रयास करेंगे एक-एक डायरी रहे ले पती और पतनी साल भार बीट गए और जो साल की रहा अच्छे धंग से मनाएं उसके बाद साम कुछ समय रात की समय दोनों जब मिले अपने कमरे में तो अपनी डायरी को एक दूसरे पर एक्शेंज कर दिया पतनी अपनी डायरी को पती को दिये और पती अपनी डायरी को पतनी को दिये पती डायरी ले करके पढ़ने लगे और पढ़ने लगे तो उसमें पतनी अपनी बाते लिखी थी कि आप पंदरा दिन तो मेरे साथ अच्छे से बेवहार किये लेकिन आप में ये दोस है वो दोस क्या है आप गुटका खाते हैं और मुझे लगता है आप सिक्रेड भी पीते हैं कभी कभी रोज रोज तो नहीं मुझे लगता है कि आप सायद है सराब भी पीते हैं तो ये आप कुछ छोड़ देनी चाहिए ये अच्छी बात नहीं है और जब मैं एक दिन भर काम करती रहती हूँ आप आप इससे जब आते हैं तो क्या करते हैं आप इससे आ करके आप आपना मुबाइल खुल लेते हैं और कुर्सी पर बैठ करके पंका चला कर कराम से बैठे रहते हैं और मैं दिन भर बैठी यहां दिन भर घर के काम में व्यस्त रहती हूँ तो आपको चाहिए कि मेरा सहयोग करना चाहिए कुछ काम हैं मेरा सहयोग करना चाहिए ऐसी कई बातें से लिखी थी उसकी डायरी पुरे भर गए थी पती मादे पढ़ते गए और मन मन मुश्कुराने लगे उसके गुन को कोई लिखा लिखी नहीं थी वो केवाल उसके दोस्त को ही लिखी थी अब इधर जब पती के डायरी को पढ़ने लगी तो वो तो अवहाक रह गए उसमें लिखा रहा है, तुम बहुत अच्छी हो, तुम्हारा सुभाव बहुत अच्छी हो, जब भी मैं आफिस में रहता है, तुम ही को याद करता है. मैं ही क्या, मेरे माता पिता भी तुम्हारी बहुत प्रसंसा करते हैं. वे लोग तो बीज बीज में कहा करते हैं, हमें ब पढ़ी ही, तो वो पढ़ती ही रहा गई और उसके आँखों से आशू बहने लगई, पस्तावा होने लगई, मैंने क्या किया, साल भर भर ही काम किया, पती की दोस्त को ही देखती गई, उसके में जो सरलता है, सजनता है, उसको में पहचान नहीं पाई, अब उसी समय टायरी क लेकर के अपने पती के चरणों में में पढ़ गई और फुट-फुट करके रोने ले, मैंने तो क्या किया, यह क्या है, समझदारी पुरवग जीवन, पती, यह जानता था कि पतनी में भी यह दोस्त है, लेकिन उसको अपने जीवन को सुन्दर बनाना था, अच्छा बनान हैं, तो जीवन में समझदारी को लाना पड़े गए, तो मैंने तीन बातों पर कुछ देर के लिए विदन किया, पहली बात है अपक्षर है जीवन, दूसरी बात है सकरात्मक चिंतान, और तिसरी बात है समझदारी पुरवग जीवन जीना, अगर इन तीन बातों पर हम ध् आप्त करशक्ते हैं, बस मैं इतना करकर अपनी वारी को इराम देता हूं, बुलो सद्गुरु देवाजी जैए